अब आपको इसको बहुत अच्छे से जानना है यह आपकी एक्जाम में आपको बहुत बार देखने को मिला है और आगे भी मिलने वाला है अपको इसको सीखना है नाम है टॉपिक का मेकर्स फॉर्मूला बचों यह आपको डायरेक्ट 5 मार्क में बिलता है तो आपको इसको अच्छे से शीखना है और इसे डायक्राम-बात्द करने हैं है convex lens बनाया बच्छो ठीक है चलिए और अगे सुनते हैं क्या किया अब मैंने बच्छो यहां से ये जानना है चलिए अब हमने क्या किया बच्छो यहां पर हमने लिया object ठीक है और object लेके बच्चो मेने इस पर ऐसे light ला गी समझ गए है इत्वाद तक कोई रिक्त नीए आपको इसको बहुत अच्छे से जानना है चलिए इसके बाद बच्चो मैं यहां से ध्यां से सुनना है मैं क्या बोलता हूं मैं यहां से बच्चो इस पर एक ऐसे यह बात है अब आगे क्या समझना है यह ऐसे जा रही थी अब क्या कर ना है कि यह ऐसे जानी थी लेकिन रही है तो normal की तरफ ऐसे हो गई समझ रहे हैं अच्छा तो ये बच्चो कुछ ऐसे चली गई समझ गए इस तरीके से चली जाती है चलिए बच्चो अब होता क्या है मैं आप से बोल रहा हूं इस face का normal कैसे बनाएंगे इस face का normal बच्चो, simple सी बात है, ये ऐसे करके ऐसे निकल जाएता, समझ गए, ये इस face का normal आ गया, ठीक है, ये, चलिए, तो ये space का बच्चो, normal आ गया है, अब क्या ही ये ऐसे जा रही थी, dancer से rear में जा रही है, ऐसे निकलनी थी, है न, ऐसे पड़ी, और सीथा निकलनी थी, ऐसे निकल ली थी बच्चो, थेना, लेकिन normal से दूर हो गई, ये इसका normal था, ये normal था, ये ray ऐसे पड़ी, तो जानी ऐसे चाहिए थी, लेकिन dancer से rear जा रहे हैं, तो away from the normal हो गई, तो ये कैसे निकल गई, ये कुछ ऐसे निकल गई, समझ पा रहे हैं, इस तरह से आपको point को, जो की इस face में normal है, से line आ रही है, उसके लिए, चलिए, समझ गए, तो मैंने क्या बोला, ये वाला face था, इस पर ये normal है, तो इसका point का नाम मैंने C2 भड़ी है, ठीक है, इतनी बात हमने C2 बच्चो, जहां से सुनाए बच्चो, आप सारी measurement यहां से लेंगे, है ना, इ आप से आगे की बात कर लेता हूँ, मैंने कौन सा face लिया है, ये वाला face लिया है बच्चो, है ना, left face को मैंने first face माना है, तो ये इसकी R1 होगी, radius of curvature होगी, इस face की, है ना, समझ रहे है, इस face का, ये radius of curvature होगा, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, अच्छा बच्चो, अब इ ये क्या हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, समझ गए इतनी बात, चलिए, बहुत अच्छी बात है, अब आपको क्या करना है, ये rare से dancer का formula था, इसमें values put करनी है, बच्चो, है ना, हम अपने result पे पहुंच जाएंगे, अच्छा, एक बात और जान लेते हैं, क्या जान लेते distance, क्या होती है, radius of curvature होती है, इस face की, है ना, ये art होते, समझ गए, चलिए, अब क्या करना है, अब आपको simply, इसको solve कर देना है, चलिए, तो कैसे करना है, मैं आपको clear करता हूँ, जब मैं बात करता हूँ, इस face के लिए, बच्चो, तो you का काम कोन कर रहा है, ये रहा, है ना object से ये वाली distance किसका काम कर रही है, इस face के लिए, यू का, चलिए, और V का काम कोन कर रहा है, V का काम, ध्यान से सुना है, इस face के लिए, बच्चो, मैं कौन से face की बात कर रहा हूँ, मैं face की बात कर रहा हूँ, इस face के लिए, है ना, इस face के लिए, ये अगर जो light ऐसे bent ना ह तो अगर रेर से डैंसर में जा रहे होते रे पढ़ी और पढ़ने के बाद मैं यह मान लेता हूं कि अभी यह उसी मीडियम में है तो सीधी सीधी ऐसे निकल जाती है के नहीं तो मैंने बोला, जो हमारा lens है, इसके center से ये distance, मैंने मान लिए बच्चो कितनी है, ये V' है, समझ गए, क्या है V' तो मैं यह लिख सकता हूं इस फॉर्मूले में मैं यह मान रहा हूं कि देर से आप देंसर में जा रहे हैं और इसके बाद मेडियम चेंज नहीं हो रहा है अगर ऐसा है तो यह रे सीडी सीदी निकल जाती है है ना चलिए तो मैं यह बोल रहा हूं म्यूटू बाई वी वी कौन है बच्चों इस केस में इस वाले फेस के लिए रे पड़ी और ऐसे नॉर्मल से निकल के रे पड़ी और ऐसे निकल के समझ रहे है तो वी क्या है आपर यह है कितनी डिस्टेंस है यह वी डैश तो म्यूटू बाई वी डैश म्यूटू अपाउन u, u क्या है, देख लिएते हैं, इसका u यही तो है, इस space का u यह है, है के नहीं, यह हुग गया, चलिए, यहाँ पे mu 2 minus mu 1 upon बच्चो, क्या बच्चो, इस surface की बात कर रहा हूँ इस surface की, तो इस surface की बात कर रहा हूँ, तो इस surface का रिडियस इनरी तो पड़ेगा और कितना रिडियस एक्वेशन नमबर फस्ट हो गई समझ घए हैं, साइन नहीं ले रहे हैं क्योंकि साइन हमने पहले ही सीखे हैं, पिछले डे डेलिएशन में सीखे हैं रे इस दैंसर में जाने के लिए, चलिए यह आपकी first equation तैयार हुगई अब मैं आपसे बात करता हूँ कौन सी equation के लिए इस space के लिए इस space के लिए अगर आप ध्यान से देखें बच्चो इस space के लिए यह ray ऐसे जा रही है इस पर एसी तो पढ़ रही है इस पर जाके ray ऐसे पढ़ रही है तो अब हमें यह नही से rare में जा रही ही है कि रही है तो वें वें लाइट वो स्प्रॉं थ्टो रेयर विडियम तो आपके पास एक equation है बच्चो क्या म्यू 1 थीक है मैनस म्यू 1 अपॉन वी माइनस म्यू 2 अपॉन यू एक्वलस टू म्यू 1 माइनस म्यू 2 अपॉन आर यह जन्रल आप एक्टूल में चलो देट है यह ऐसे रहे है ड़ी कैसे एक्टूल में ऐसे तो फाइनल मेंज कहां बनी है जब यहां बनी है यह वाल इस टैंज तो आप क्या रख दोगे इसका यू कहां से आरी है तो मैं ऐसे मान लेता हूं कि जो इसकी एंच वर्चॉल यहां पर अबजक्त है मैं यह माल लेता हूं कि यह कैसे कर रहा है यह रहा है जैसे यह ओजिक्त इसका यहां रखता हो आप यहां पर क्या लिख देंगे बच्चों यह डिस्टेंस कितनी है यहां से यहां तक की वी डैश है तो यहां पर मैं पुट कर दूँगा प्री डैश है ना मैंने बोला कि पहले केस में जो इमेज बनती थी वह दूसरे के लिए औबजेक्ट का काम करती है यह ना क्योंकि यह रही थी इसका पता नहीं लेकर आता है कहां से आ रही है तो यह कहीं यहां मिल रही होगी तो मैंने बूला यह वह क्या है आड़ चलिए बहुत सिंपल है सीखते जाना है यह हो गई सब्सक्राइब आपको सिंपली दोनों को एड़ करना है मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं बहुत धिहान से सुननी है मेरी बात जो मैं आप से बताने जा रहा हूं आपको बच्चो इसको करने से पहले ही जब आप ऐसा derivation करें आप पहले से ही जानके चलें क्या कि आपका result जो बनेगा बिटा म्यू माइनस में 1 ठीक है एक और 1 अपॉन R1 माइनस 1 अपॉन R2 और equals to किसके बनने वाला है 1 अपॉन FK यह result मुझे बनाना है और यही makers formula है यह relation होती है makers formula क्या है relation है किसकी focal length की किसके साथ refractive index के साथ समझ गए it is the relation between focal length and refractive index and radius of curvature इनमें एक relation है इसको makers formula बोलते हैं इसका कर रहा हूं तो अब हम क्या कर रहे हैं adding कर रहे हैं first and second की LHS में LHS और RHS में RHS तो आप first equation का LHS लिखें तो mu2 upon V dash minus mu1 upon U है ना और second equation का LHS यह रहा है ना तो put कर देते हैं क्या हो जाएगा plus में mu1 upon V minus mu2 upon V dash समझ गए मैंने आपको इसको simply add किया है ठीक है RHS पर आते हैं और RHS में लिखावा है mu2 minus mu1 upon R1 first equation में plus plus क्या बच्चो mu1 minus mu2 upon R2 मैंने आपको बोला कि relation आपको यह बनानी है कैसे बनेगी आप देख लेंगे चलिए इसको जब मैं solve करूंगा इतने इस वाले पार्ट को इस वाले पार्ट को ठीक है कैसे करना है देखिए जो cancel होता है इसको cancel कर देखिए आपको दिख रहा है mu2 upon V dash mu2 upon V dash यह plus का है यह minus का है cancel हो गया तो क्या बना देखते हैं चलिए तो क्या बचता है minus का mu1 upon U है ना यह रहा है प्लस mu1 upon V equals to बच्चो देखिए मैं क्या करता हूँ यहां पर mu2 minus mu1 है यहां mu1 minus mu2 है तो क्यों ना आप क्या करें इसको भी mu2 minus mu1 बनाए कैसे बन सकता है चेक कर लेते हैं mu2 minus mu1 upon R1 समझ गए ऐसे ठीक है चलिए अब यहां पर बटा मैं बोल रहा हूँ अगर आप इसमें से minus common ले ले तो अंदर mu2 minus mu1 हो जाएगा क्या क्योंकि mu1 positive है देखिए minus minus क्या हो जाएगा प्लस और यह negative हो जाएगा mu2 और यहीं तो है तो ऐसे minus common ले ले लिया है ना सेम बनाने के लिए तो यह ऐसे हो गया ठीक है चलिए अब आगे कैसे करना है इसको बिटा यह जो लिखावा है इसमें से दोनों में से mu1 common आ जाएगा है ना यहां क् बचेगा minus का 1 upon u यहां पे बिटा 1 upon v ठीक है चलिए यहां पे आ जाएगे इसमें से क्या common आ रहा है दोनों में से mu2 minus mu1 है के नहीं ठीक है इतना हो गया अब क्या बसता है यहां पे रह जाता है 1 upon r1 minus 1 upon r2 ठीक है ऐसे आ गया अब क्या करना है बस अब आपको इसको नीचे पहुचा देना है ठीक है अब हम अपने result के बहुत पास आ रहे हैं और यह result आपके लिए बहुत जरूरी है जानना और आपके exam में आपकी बहुत मदद करने वाला है questions में भी और derivation में भी 5 marks में result आपको पूछा जाएगा चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या होने वाला ह तो अब आप क्या करेंगे इसको mu1 को नीचे पुचा देंगे ठीक है चलिए क्या बन जाएगा 1 upon v देखिए यह रहा है ना minus 1 upon u और बच्चो आपका यह mu1 उधर चला गया ठीक है तो क्या हो जाएगा mu2 minus mu1 upon mu1 ठीक है और साथ में multiply में क्या है 1 upon r1 minus 1 upon r2 getting my point चलिए जब आ 1 upon v minus 1 upon u यह तो बहुत छोटी से और सिंपल से relation है 1 upon v minus 1 upon u होता है 1 upon f तो बच्चों मैं यहां क्या लिख दूंगा 1 upon f है ना mu2 by mu1 अलग-अलग दिस लेते हैं mu2 by mu1 और यहां पे mu1 upon mu1 तो यह 1 हो जाएगा तो बच्चों यहां पे आ जाएगा कुछ इस तरीके से है ना और बच्चों एक चीज़ और कर लेते हैं mu2 by mu1 को एक नाम ले देते हैं कि mu2 by mu1 equals to beta mu तो आप क्या लिख देंगे 1 upon f equals to mu minus में 1 upon r1 minus 1 upon r2 यही आपको relation proof कर लीती बच्चों very very important है यह relation बनाई है focal length की refractive index के साथ and radius of curvature के साथ जो इन दोनों faces की हैं चलिए आप जान गए हैं इसको बहुत अच्छे से तयार करना है I hope आपने इसको बहुत enjoy किया होगा और अगले lecture में बात करेंगे और नए-नए concepts के साथ न झाल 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 झाल